2030 के निम्तम करेंट अफेर देखेंगे टोटल 30 MCQ करने वाले हैं वीडियो को लाज तक देखके जाना आपकी एक्जाम में ऐसे ही प्रस्न देखने को मिल सकता है पहली बारा है तो लाइक कर दीजिगे चैनल को स्टार्ट करते हैं पहला प्रस्न देखें 36 गड़ राज ये के प्रथम कलपना किसने की थी तो आपसन ए पंडित सुन्दालाल सर्मा दूसरा है डाक्टर खुब चन्दपगे तीसरा है पंडित रवी संकर सुपला ये आपसन डी है इनमें से कोई नहीं तो इसका अंसर आपका ए होगा पंडित सुन्दालाल सर्मा चलिए जल्दिस इसका कमेंट करके बताएगा क्या होगा 36 गड़ महा सभग अगठन कब हुआ है देखें महिला परवेक्षक के अगर एक्जाम के तयारी कर रहे हैं तो 36 गड़ समान्य ज्यान प्लस करेंट अपर की क्लास आपकी चर रहे है टोटल 30 MCQ रहने वाली है मैं बार बार कह रहा हूँ लार्श तक देखे जाना आपकी एक्जाम में ऐसे प्रस्न देखने को मिल सकता है इसका अंसर क्या होगा जल्दी से बताएगे 36 गड़ महा सभा का गठन कभी किया गया है फटा फट कमेंट करना स्टार्ट कीजेगा प्रैक्टिस सेट के सांग 28 जनवरी 1956 26 जनवरी 1956 25 जनवरी 1956 या 27 जनवरी 1956 तो इसका अंसर अपका ए होगा 28 जनवरी 1956 इसका बताएगा कि एक नवरी 2000 को मध्य प्रदेश से प्रिठक होकर 36 गड़ देश का कौन सा राज्य बना है तो इसका अंसर आपको होगा बिल्कूल 26 वा कौन सा है आपको 36 गड़ जो आपको इस थान है ना 26 वा राज्या बना है 36 गड़ की क्लास हम पहले कर लेते हैं आप जो टू कोश्चन के साथ उसके बाद हम करेंट एफ़र की क्लास देखेंगे तो छेत्र फल के अनुसार 36 गड़ जो कौन सा इस्थान है जो छेत्र फल है हमारा तो 36 गड़ जो कौन सा इस्थान है साथवा आपवा नववा यभी दसवा तो इसका आंसर होगा आपका दसवा 36 गड़ जो कितना है कमेंट करके बताएं एक लाग 35,192 वर्ग किलोमिटर एक लाग 35,292 एक लाग 35,492 या एक लाग 35,693 तो इसका आंसर आपका ए होगा एक लाग पैंतिस हजार एक सो ब्यानबे वर्ग किलो मिटर आपसर ए होगा अगर एक्जाम एक सो ब्यानबे के जगह ना लेकार अगर एक सो चौरानबे दे दिया जाता है लास्ट में फिर भी आप कमेंट एक सो चौरानबे लगाईएगा इसका बताएए चटिस गड़ के सबसे लंबी यानि के अंतराशिस सीमावला राज्य कौन सा है उडिशा, जारखन, मद्यप्रदेश या आंद्रप्रदेश आंसर ए होगा उडिशा चटिस गड़ में परित्रनाय साधू नाम किसका अधर सवाक्य है वन विभाग, सिक्षविभाग, स्वास्ता विभाग या पुलिस विभाग अंसर डि होगा पुलिस विभाग चले इनको बताएए किसका क्या एगा अंसर साल वनों का दीप किसे कहा जाता है कमेंट करनाय स्टार्ट कीजे सभी लोग जो महिला परिवेक्षक की तैयारे कर रहे है 27 अगस्तों को इग्जाम है आपका अजबी सगस्त है मातर आपके वाग साथ दिन बच्चा हुआ अंतिम सेश दिन तो अंतिम सेश दिन तैयारी कर लिजेगा महिला परिवेक्षक का जिसमें 36 गड़ प्लस करेंडा फिर के क्लास लेकर आया है वीडियो को लाइक कर दिजेगा फटाफ़ साल वनों का दीप किसे कहा जाता है बस्तर, सरगुजा, विलासपूर या दूर्गर चेत्र इसका अंसर आपका होगा ए साल वनों का दीप किसे कहा जाता है बस्तर छेत्र को कहा जाता है चलिए बताएगा जल्दी से ये सभी एक्जाम में पूछा गया है करकर एका 36 गड़ के कौन से प्रदेश यानि कौन से राज्य से होकर गुजरती है तो करकर एका कौन कौन से राज्य से कौन कौन से जिले से होकर गुजरती है कमेंट करके बताएं सर गुजर राइगर जस्पूर बस्तर दंते वड़ा नरायनपूर दूर्ग राजनांद गाउं कवर्धा बलरामपूर, सुरजपूर या कोरिया तो इसका अंसर आपका होगा बिलकुल डी जो की करकर एका चलिए जल्दी से बताएं क्या होगा चलिए जल्दी से बताएं क्या होगा चलिए क्या होगा आंसर ए आ रहा है राजिम विल्कुल सही जवाब चलिए पताए च्छतित गर्प्रदेश का कौन सा है जो नदी को सोने के कन के लिए प्रसिद है एक्जाम में पूछा ये भी आपका प्यून वान यानि की चप्रासि भर्तिग एक्जाम में पूछा गया है मंत्रा लेका तो च्छतित गर्प्रदेश का कौन सा है जो सोने के कन पाए जाते है महा नदी, हिंद्रावति नदी, दूद नदी या इब नदी तो इसका अंसर कौन सा होगा इब नदी आंसर दी खनीज उपलबधाता की दृष्टी से छतित गर्प्र का राज्य कौन सा इस्थान है चलिए बताईए पहला, दूसरा, तीसरा, चाउथा यहाँ पर पूछा गया दृष्टी से किसकी दृष्टी से खनीज उपलबधाता की दृष्टी से राज्य का देश में कौन सा इस्थान है तो इसका अंसर आपका होगा बिल्कुल तीसरा तीसरा इस्थान है, याद रख लिए है चतिसगर का राज्य में तीसरा इस्थान है चतिसगर में गुंड़ादूर सम्मान की स्चेत्र में दिया जाता है हर एक एक्जाम में पूछता है करन्ट फिर पढ़ लिजेगा चतिसगर में गुंड़ादूर समाजिक, सिक्षा, सांस्कृतिक या खेल के लिए कमेंड करके बताईए Very good सभी लोग आंसर आना चीए क्या कर रहे है जो महिला पर्यक्षे की तयारी कर रहे है हाँ आंसर डी होगा खेल छेत्र के लिए कौन-कौन मानते हैं कि यहाँ पर व्यापम प्येसिक तयारी करा जेरी आप लोग कर रहे हैं अच्छे से चलिए बताईए 36 गड़ में अलेक जट्राइट का भंडार कौन से जिले में मिलता है गर्याबन, जस्पूर, बस्तर ये राजनान गाओं चलिए बताईए 36 गड़ में अलेक जट्राइट का भंडार आपका बिल्कुल सही जब है गरिया बंजीले में चलिए इसका बताईएगा 36 गर के कितने प्रतिसत भाग गोडवाना सेल समूँ में विस्तार है तो 36 गर के कितने प्रतिसत है जो यह आपका लेवर इस्पेक्टर की एक्जाम में पूछा गया था तो 36 गर के कितने प्रतिसत गोडवाना सेल समूँ का है 17, 20, 28, 27 इसका अंसर साथ 17% आना चाहिए गोडवाना जो सेल समूँ न इक्जाम में पूछा गया है 36 गर का एक मात्र जूट मिल किस जिले में इस्थित है अंबिकापूर, बिलाजपूर, जस्पूर यार रायगाड एक मात्र जूट मिल कहां है बताइए अंबिकापूर रायगाड में है भई, रायगाड में आंसर डी होगा अंबिकापूर नहीं होगा चलिए बताईए इसका 36 गड़े में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है तो common सी बात है जर्नल नौलेज है 36 गड़े में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है लाल पिली मिट्टी, लेटराइड मिट्टी, काली मिट्टी या इन में से कोई नहीं तो सभी लोगों का आंसर आना चाहिए न, फटाफ़र कमेंड किजिएगा 36 गड़ में सरवाधी कौन से मिट्टी पाई जाती है लाल पिली मिट्टी, आंसर A यह देखिए, एक्जाम में पूछा गया था, लेवार इस्पेक्टर के एक्जाम में 36 गड़ के पहला समाचार पत्र कौन से है जल्दीज बताइगा, महा कौशाल 36 गड़ या हरी भूमि बिल्कुल लेटरेस्ट करेंट अपर है, जो एक्जाम में पूछा जा रहा है तो 36 गड़ के पहला समाचार पत्र कौन से है, लेवार इस्पेक्टर के एक्जाम में पूछा गया है दोज़र तेइस का हाँ, जल्दी बताइगा, मैं भी इसका एक्जाम दिलाया हूँ, लेवार इस्पेक्टर का, जिसमें मैं कोशा जिन्य से कोई नहीं लिया था, ठीक है, जब इसका अंसर कौन सा होगा, महा काउसल होगा 36 गड़ के पहला समाचार पत्र कौन सा है, महा काउसल क्या है 36 गड़ के पहला समाचार पत्र महा काउसल 36 गड़ के उल सडकों की लंबाई कितनी है 36,788, 36,88, 36,388 या 36,900 बचपन क्या हैगा बिलकुल बताजेगा हाँ इसका अंसर आपका A होगा महा कौशल है इन में से कोई नहीं होगा अंसर A इसका क्या हैगा A, B, C, D बिलकुल सहीं जवाब है इसका आंसर आपका D होगा 36,388, 36,388 या आंसर D इसका बताजेगा ये भी एक्जाम लेवर इस्पेक्टर में पूछा गया था सहीद वीनरांसी को रैपूर कज़ इस तंब चौंक में फांसी दी गई थी सहीद वीनरांसी को कब फांसी दी गई थी? 2023 का लेटेस्ट कोश्चन है लेवर इस्पेक्टर में पूछा गया है सहीद वीनरांसी को रैपूर के जईस तंब चौंक पर फांसी कब दी गई थी? तस ती संबर चाहतावान नोदी संबर नहीं होगा बेलकुल गलत है दस दि संबर आएगा चत्ती गणधी किसे कहा जाता है? जल्दी वता ये चत्ती गणधी किसे कहा जाता है? पंडिस सुन्दालाल सर्मा हनमान सी है डाक्टर कुप्चन बगेल या वामा राव लाखे चतिजगड़ के कांधी पंडिस सुन्दालाल सर्मा अंसर ए चतिजगड़ उर्जा की राजधानी किसे कहा जाता है चतिजगड़ के उर्जा की राजधानी किसे कहा जाता है सभी लोगों कांधी इसमें आना चीए पटापट कमेंड करने स्टार्ट करें सब ही के सभी लोगों का चतिजगड़ कांधी किसे कहा जाता है खरवत को कहा जाता है चलिए इसका बताईगा क्या है गा इसमें से चतिजगड़ राजधे कल्चूरि की प्रथम राजधानी पाली तुमाण रतनपूर या सिर्पूर अगर इस question को अच्छे से कर लेते हो तो मैं guarantee लेता हूँ यहाँ से एक सी दो नमबर आउस से पूछे जाएगा 36 गर राज्य में कल्चूरियों की प्रथम राजधानी क्या है अरे बैकुप तुम माड है तुम माड आंसर भी 36 गर की स्थापना कब की गई थी इतना सरल question एक्जाम में नहीं पूछता मैं आप जेवटी question के तौर पर लाया हूँ कभी-कभी एक्जाम में पूछ लिया जाय तो 36 गर की स्थापना कब की गई थी 2000 कब 2000 एक नमबर 2000 को 36 गर की स्थापना की गई थी सितनादी वन्य जी अभिरन के इस प्रदेश में हैं 36 गर बिलकुल सही जवाब आप लोग को लिए प्रस नहें आप कमेंड करके बताएगा इस 46 गर का सबसे बड़ा अभिरन कौन सा है सबसे बड़ा वन्य जी अभिरन कौन सा है आपसन बताओं पहला तमूर पिंगला दूसरा है आपका बादल खोल तीसरा है आपका सीतर नदी चाउंथा है आपका जस्पूर क्या हैगा वारन वपारा इसका अंसर तमूर पिंगला होगा सुराजपूर 608 वर्ग किलिमेटर अगर पुछा जाए अभ्यरण में सबसे छोटा अभ्यरण कौन सा है बादल खोल अभ्यरण 105 वर्ग किलिमेटर सबसे छोटा अभ्यरण है सबसे वर्ग अभ्यरण पुछा जाए तो भोरंद्यो कहा है कवरधा में सककरकार खाना एक मात्र सककर खाना अभी कितने सकर कर खाना है पांच राउत नाचा कीज़ प्रदेश के आदिवासी समुदाय का नित्य है दोज़र तैस के लेवर इस्पेटर एक्जाम में पुछा गया था कि राउत नाचा कीज़ प्रदेश का आदिवासी समुदाय है 36 गड़ असम जब्मू कस्मिर राजस्थान जबकि लेवर इस्पेटर में इसको व्यापम ने विलोपित कर दिया है क्या हैगा राउत नाचा कीज़ प्रदेश के आदिवासी समुदाय का नित्य है राउत नाचा अरे 36 गड़ भई राउत नाचा आप सभी को मालूम ही होगा कब नाचते हैं राउत नाचा कब नाचते हैं आप लोग कमेंड करके बताओ लेवर इस्पेटर में पूछा गया है कोश्च्चान आ तो कैसे नहीं पूछा जाएगा सभी में पूछता है चतिस गड़ का पूराना नाम क्या है कोशल दक्षिण कोशल उत्तर कोशल या इंज में से कोई नहीं तो चतिस गड़ को पूराना नाम आंसर भी दक्षिण कोशल कमेंड करे चतिस गड़ के प्रसिद्ध लच्वन वंदिर कहा है सिरपूर में भई आंसर भी चलिए देखते हैं तीसवा प्रस्टन क्या है 36 गर राजे के विधान सब भवन के नाम क्या रखा गया है मीनी माता ये भी लेबर इस्पेक्टर के एक्जाम में पूछा गया है यहां से कम से कम 6-7 कोस्टन आपको मिला होगा लेबर इस्पेक्टर की एक्जाम में छत्तुर गड़ समान्य ग्यान से कोस्टन पूछे गए थे लास्ट कोस्टन आप सभी के लिए आप लोग कोस्टन कमेंड करके बताएं किस जल प्रपात को भारत के नियाकरा जल प्रपात कहा जाता है तीरत गर्ड, अम्रित धाराथ, चित्रकूट या मंडवा आप लोगों के लिए कोस्टन है सभी के सभी लोग इसका अंसर कमेंड बाक्सों में कमेंड करके बताएंगा कल हम लेटेस्ट करेंट अफ्यर के क्लास लेकर आ रहा हैं और दो कोस्टन करेंगे जिसमें दो कोश्टन ही, दो क्लास करेंगे जिसमें आपका महिला पर उच्छक से क्लास लेकर आँगे पहला क्लास आपका करेंट अफ्यर, दूसरा क्लास आपका महिला अमबाल उच्छक से वीविनय योजना आएंस है अगर आप तो जारी करनेंगा छाहते हैं महिलें बाल विवकास की विभीन ने योजना से पुछे गए प्रास्ट में डो टोपिक कर लिजेगा आपका 15 से 20 नंबर कबर हो जाएगा कुछ दिन बचा जिसमें 36 गड़ की समाने जान की क्लास लाएंगे वहाँ से आपका 10 से 12 नंबर कबर हो जाएगा ठीक है पार्ट 3 में लाएंगे इंतिजार करते रहिएगा